आज लंबी क्लासेस नहीं होगी, बस सिलेबस वगैरह डिस्कस करेंगे। आपका है bcom सेकेंड ईयर। सर अगर सेकेंड ईयर की बात करें तो हर लाइफ के अंदर ना एक ऐसा पड़ाव आता है जो थोड़ा सा मुश्किल होता है, और वो ये है ग्रेजुएशन में। सेकेंड ईयर देखो, फर्स्ट ईयर चला गया, बाकी सब चला गया, सेकेंड ईयर एक क्रिटिकल ऐसा पॉइंट रखा हुआ है, और अभी से नहीं, शुरू से ही, कि आपके ग्रेजुएशन को पूरा पकड़ के रखता है। जैसे आप ग्यारहवीं बारहवीं के अंदर कुछ सब्जेक्ट्स ऐसे होते हैं, अब इसके अंदर एग्जामिनर का फुल फोकस रहता है कि बच्चे को थोड़ा सा एक ऐसा पॉइंट से निकाला जाए कि उसे थोड़ा सा पता चले कि भैया थोड़ा कुछ हार्डनेस चीज भी है। तो इसलिए यहाँ पे आपके सामने तीन तीन प्रैक्टिकल रख दिए गए हैं। एक है सर आपका कॉस्ट अकाउंट, एक है आपका कॉर्पोरेट, एक है आपका पर्सनल टैक्स प्लानिंग ऑप्शनल में, लेकिन कुछ बच्चों के पास तो है। इसके बाद आपके जो अदर सब्जेक्ट्स है ना, चाहे आपका ई कॉमर्स हो, चाहे आपका हिंदी इंग्लिश हो, मैं उसकी बात नहीं कर रहा। कॉस्ट अकाउंटिंग की ऑलरेडी एक क्लासेस हो चुकी है आपका, और मैं इसके सेमेस्टर के टर्म्स में बात करूं तो ये सेमेस्टर फोर के अंदर आता है आपका, एक क्लासेस हो चुका है। और कुछ बच्चों को पता है, वैसे तो हर एक बच्चों को पता होगा, आपका एग्जाम का कैलेंडर ईयर के अकॉर्डिंग आपका 15 मई से एग्जाम है और आपके जून में खत्म हो जाएंगे कभी भी, जैसे कि 10-12 जून तक एग्जाम जो डीयू का डिसाइडेड है कि हम इस डेट पे एग्जाम ले लेंगे। इसके बाद यानी हमारे पास Jan, Feb, March, April clear cut, और मैं भी मैं काउंट कर लूं एक बार को, थोड़े दिन है तो क्लियर कट साढ़े चार महीने हैं अप्रॉक्स क्लियर। जल्दी बैच शुरू करने का यही रीजन था कि सर आ, बच्चे कह रहे हैं सर मैं तो थर्ड ईयर में, कोई दिक्कत नहीं है आपका जो भी है। अब देखिए क्लियर कट साढ़े, पहले अगर आपने देखा होगा तो आपको टाइम कम मिलता था। कॉस्ट अकाउंट ना सिर्फ प्रोग्राम और ऑनर्स दोनों के अंदर है, मैं इसको बोलूंगा कि आप टेकल कर सकते हैं, इतना मुश्किल नहीं है, आसान है, हो जाता है। न्यूमेरिकल कल हमने चैप्टर भी स्टार्ट किया था, काफी सारे बच्चों ने देखा भी, तो बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चन भी हमने करे थे कल, तो इतना मुश्किल नहीं है। लेकिन corporate account की मैं बात करूं ना, तो ज्यादातर बच्चों को ना, जिन बच्चों को डर लगता है ट्वेल्थ क्लास में, जिन बच्चों को ट्वेल्थ क्लास में डर लगता था सर, किससे? कंपनी अकाउंट से। जिनको शेयर्स वाले चैप्टर से डर लगता था ट्वेल्थ क्लास में, जब अब वो कॉर्पोरेट करेगा ना तो उनको बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होने वाली है। और प्रॉब्लम का मतलब क्या सर, उसे लगेगा कि जीवन में हमने कॉमर्स ही क्यों लिया। पहली बात मैं कर लूँ, सारा चैप्टर न्यूमेरिकल है और न्यूमेरिकल में एक भी अकाउंट नहीं है, पूरा जर्नल एंट्री है, ठीक है। तो जिसका ट्वेल्थ के अंदर हाथ बहुत अच्छा था शेयर्स वाले चैप्टर के अंदर, उनके लिए कोई बड़ी बात नहीं है, इजीली कर लेगा वो। टफ है इसके अंदर कॉन्सेप्ट है, लेकिन कर लेगा। लेकिन जिनका हाथ बहुत टाइट था, और कई बच्चे तो शेयर्स वाले चैप्टर छोड़ भी देते थे, यार हटाओ इसको, इसको ये तो समझ में नहीं आ रहा, उन बच्चों पे बहुत मान के चलो टफ रहेगा। तो उन बच्चों के लिए भी मैंने कुछ समाधान सोचा हुआ है, वो अप्लाई कर लीजिएगा, नहीं नहीं तो लास्ट तक कोई दवाई नहीं है इसका। सबसे ज्यादा बच्चे जो लास्ट बार, मैं डरा नहीं रहा, मैं अलर्ट कर रहा हूँ, सबसे ज्यादा बच्चे जो फेल हुए थे, मैं रेशियो अगर लूँ ना तो 10 में से 2 बच्चे पास थे, 80% बच्चे फेल हो गए थे कॉर्पोरेट में पिछली बार। 80% बच्चे कॉर्पोरेट में फेल। पेपर देखने के बाद पेपर छू भी नहीं पा रहे थे, एक क्वेश्चन कर लेते थे, वही गनीमत था। लकीली लास्ट ईयर का क्वेश्चन पेपर गलत आ गया था प्रिंट होके, जिसमें 2 सवाल गलत थे, तो जिन बच्चों ने अटेम्प्ट किया वो 10 सवाल उनके वजह से पास हो गए। सेम हाल रहा हमारा ऑनर्स वाले बच्चों का भी, अभी सेकंड सेमेस्टर में भी यही है ऑनर्स के अंदर, तो उनका भी यही हाल है, उसमें से भी मैक्सिमम बच्चे रोके गए कॉर्पोरेट में। तो एक तरीके से मान के चलो ये एक वॉल है आपके ग्रेजुएशन के अंदर, अगर इसको आपने पूरा कर लिया तो नैया पार है, अगर इसको रोक लिया तो ये आपकी जान ले लेगा सेमेस्टर 6 में, क्योंकि जो बच्चा इसमें फेल होगा तो वो जाएगा कहाँ पेपर देने के लिए, सेमेस्टर 6 में, वहाँ पे फिर उनको बहुत ज्यादा प्रॉब्लम फेस करना पड़ेगा, वहाँ भी प्रैक्टिकल है। पर्सनल टैक्स प्लानिंग, सर मैं कोई क्लास नहीं लेता पर्सनल टैक्स प्लानिंग का, अगर मेरे से अच्छे से इनकम टैक्स किया है ना तो आपका डेफिनेटली ये हो जाएगा। मैं क्वेश्चन पेपर भी आया हुआ है, मैं दिखा दूँगा, हाँ 10 ईयर मैं अवेलेबल करवा दूँगा इसका पीटीपी का, इस बार तो आ जाएगा 10 ईयर पर्सनल टैक्स प्लानिंग का। तो सीधी सी बात है सर, हमारे पास इतने सारे सब्जेक्ट है, कॉस्ट इजी है। आप मेरे से बोलोगे ना सर कॉस्ट अकाउंटिंग की सिलेबस खत्म कराने को, तो मैं बोलूँगा कि फरवरी एंड में मैं सिलेबस खत्म कर सकता हूँ कॉस्ट अकाउंटिंग की।
ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह मार्च तक खत्म कर सकते हैं हम। लेकिन कॉर्पोरेट का बोलोगे ना तो कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि एक एक चैप्टर के अंदर काफ़ी टाइम लगता है और काफ़ी सारे कॉन्सेप्ट है। तो हम इस स्ट्रेटेजी से इस बार पढ़ेंगे ना कि चीज़ें आसान हो जाए। इसके अंदर पढ़ने से पहले आप ध्यान रखिएगा, फोकस रखिएगा कि भाई साहब जो हम पढ़ रहे हैं ना उसको डेली बेसिस पे रिवीजन करना है। तो साढ़े चार या पाँच महीने हमारे पास ज़रूर अवेलेबल बनते हैं साढ़े चार महीने, लेकिन उस साढ़े चार महीने का यूटिलाइजेशन आपका प्रॉपर तरीके से हो जाएगा, उसके अंदर आपको कोई दिक्कत नहीं है। क्लास मिस नहीं करना, क्लास रेगुलर बेसिस पे देखना है। जो बच्चे लाइव क्लास में रिकॉर्डेड मोड पे देखते हैं तो बड़ी सीधी सी बात है, आ, सर साइंस स्टूडेंट और मैंने भी पढ़ा कंपनी अकाउंट्स, नहीं पढ़ा कंपनी, हाँ बिल्कुल बहुत सारे होते हैं, मैं उनके लिए भी प्रोविजन मैंने क्या किया है इस बार, जो बच्चे जितने लाइव हैं, तो मैंने सबसे पहले इसको जो हम पढ़ेंगे एक पूरे एक सिस्टमेटिक तरीके से पढ़ेंगे और इस तरीके से पढ़ेंगे कि हमें कोई समस्या नहीं आएगी। पहली बात उसकी मैं श्योरिटी देता हूं। रेगुलर आपको वीडियो देखना है, रेगुलर आपको क्लास देखना है। अगर जो बच्चा रेगुलर रहा मेरे साथ हर एक क्लास के अंदर, तो मैं इस चीज की श्योरिटी गारंटी बोलता हूं कि बच्चा पास हो जाएगा। पास नहीं अच्छे नंबर भी आ जाएगा, सब कुछ समझ में आएगा। अब एग्जामिनर का ना ट्रेंड बदल गया है और उस ट्रेंड आप इनकम टैक्स के पेपर को देख के समझ सकते हो, वो फंडामेंटल चीजें पूछता है। अब मैंने अभी तक लास्ट पेपर की बात करूं, आपने भी अभी तक आपके कॉलेज में, स्कूल में, हर जगह, स्कूल तो छोड़ो कॉलेज के अंदर या फिर कभी भी टेन ईयर जब भी पूछा हो, सबने बोला सैलरी क्वेश्चन तो पक्का है, नहीं दिया। ठीक है, पेपर मानते आसान है, आसान पेपर पता है क्यों है? उन बच्चों के लिए पेपर आसान था जो, जो बच्चे पूरा सिलेबस करके गए थे। जिन बच्चों ने सेलेक्टिव एक सैलरी कर लिया, एक एचपी कर लिया और सोचा पंद्रह का ये आएगा, एचपी दस का आएगा, कैपिटल गेन इतने का, वो तो बर्बाद हो गए होंगे। ठीक है ना? तो उस हिसाब से, और रेगुलर का पेपर देखोगे ना इसका उलट, मैंने रेगुलर का सॉल्यूशन भी डाला था, हर किसी को भी शेयर किया था, बिल्कुल अलग था भैया, रेगुलर के पेपर से तो बिल्कुल मैच नहीं हुआ एसओएल का पेपर। तो आप बोलोगे सर कुछ भी हो सकता है, तो इसलिए मैं कहता हूं कि अगर आप रेगुलर रहेंगे ना तो corporate account में आप कोई बच्चा ना ये ना सोचे कि ये छोड़ना है, कि ये करना है, ये कैसे करें, ये कैसे करें। आपको सिस्टमेटिक तरीके से ईच एंड एवरीथिंग बिल्कुल डिटेल में आपको पढ़ना है, बिल्कुल डिटेलिंग में ईच एंड एवरीथिंग, मतलब हर चीज पता हो, चाहे क्वेश्चंस में आपसे एमसीक्यू पूछ ले, चाहे आपसे क्वेश्चन में थियोरिटिकल पार्ट पूछ ले, चाहे क्वेश्चन को केस स्टडी बना के पूछ ले, सबका आंसर पता आपको होना चाहिए। क्योंकि लास्ट टाइम पे कॉर्पोरेट का जो पेपर हुआ था ना, तो पिछली बार कॉर्पोरेट के पेपर में एमसीक्यू के भी क्वेश्चन पूछ लिए गए थे चालीस नंबर के।
जो प्रैक्टिकल आता था उसको 40 नंबर में ये पूछ लिया गया था। सर इसका क्या प्रोविजन किया है आपने? ट्वेल्थ वाले बच्चे जो कमजोर हैं या साइंस साइड के थे, जो बच्चे अब क्या करेंगे उनका, वो फिर इसका मतलब छोड़ दे वो? नहीं, मैंने जो बच्चे ऑनलाइन हैं, मैंने क्या करा है, ट्वेल्थ क्लास की जो कि corporate account से रिलेटेड थी उसकी सारी वीडियो मैंने डाल दिया है ट्वेल्थ क्लास का। यानी हम यहाँ पे एक शेयर कैपिटल वाला चैप्टर यहाँ भी पढ़ने वाले हैं और पहले भी पढ़ा था, तो जो यहाँ शेयर कैपिटल वाला हम चैप्टर पढ़ने वाले हैं ना, वो थोड़ा सा फास्ट लेके चलने वाले हैं। थोड़ा सा फास्ट इन द सेंस क्योंकि आप सेकेंड ईयर में हो तो मैं ये अजम्पशन लेके चलूँगा कई बार को, वैसे तो मैं नहीं लेता अजम्पशन, मैं मान के चलूँगा कि आपको ट्वेल्थ में थोड़ा बहुत आपने पढ़ा है, उसके हिसाब से थोड़ा लेके चलेंगे। मेरी कोशिश रहेगी पूरी डिटेलिंग में, लेकिन मैं कहीं कहीं पे स्पीड अप, उसके लिए मैंने क्या करा, ट्वेल्थ की वीडियो आपके फोल्डर में डाल दिया है, तो जो बच्चे कॉमर्स बैकग्राउंड के नहीं थे वो भी देख लेंगे, और जो बच्चे कॉमर्स बैकग्राउंड के हैं लेकिन बारहवीं क्लास के अंदर अच्छे से नहीं पढ़ाई की, क्योंकि आप जानते हो कि आपके जो ट्वेल्थ क्लास है वो किसके अंदर गया है, कोविड के अंदर गया है, एग्जाम तो दिए नहीं है, वो ऐसे ही हो गया, तो वो यहाँ से उस वीडियो को देख के कर लें प्रैक्टिस। कोई डाउट होता है, डाउट के लिए मैं अवेलेबल हूँ। जिस तरीके से इनकम टैक्स में मैंने भी, कई बच्चे थे रात को 10-11 बजे जो भी डाउट आ रहा था जिस तरीके से ले रहे थे सभी के सॉर्ट आउट हुए, तो उसी तरीके से डाउट के लिए भी फिर से सारी कहानी चलने वाली है आपकी। तो पहली बात सर, डाउट आएगा तो कहां पूछेंगे डाउट? तो वेरी सिंपल सी बात है सर, मैं सिलेबस के बाद सारी और कुछ बातें डिस्कस कर लूँगा। सिलेबस हमारा क्या है सर कॉर्पोरेट में, बस ये चैप्टर है। कितने चैप्टर? 11। पहला चैप्टर है हमारा issue forfeiture reissue, exactly twelfth class. मेरे से कोई बच्चा बोलता है ना सर ट्वेल्थ क्लास में एकदम मेरा बहुत अच्छा था शेयर कैपिटल, मैं बोलूँगा कि सेकेंड ईयर के अंदर ना आपको बस थोड़ा सा पढ़ना है इस चैप्टर के अंदर, सीधी सी बात है, बस थोड़ा सा पढ़ना है आपको, बस उसको एक रिमाइंड कॉल करना है और एक फिनिशिंग करनी है बस। और जो बच्चे बोलते हैं सर हमने तो कॉर्पोरेट ये वाला चैप्टर पढ़ा ही नहीं था इशू ऑफ शेयर्स, उनके लिए तो भैया ये पहाड़ है, फिर एक महीना पढ़ना पड़ेगा उसको, सीधी सी बात है। क्योंकि ग्यारहवीं क्लास बारहवीं क्लास में आप भी याद करो जब पढ़ा होगा शेयर वाला चैप्टर, तो एक महीने के करीब मैंने उस टाइम पे भी जो बच्चे मेरे से पढ़ रहे थे पहले ट्वेल्थ में, तो उनको एक महीने के आसपास मैंने उस टाइम भी करवाया था, लग गया था सारा धीरे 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 टॉपिक वाइज। तो वो सारी वीडियो जो डिटेल वीडियो है ना, बिल्कुल छोटे छोटे कॉन्सेप्ट बना के, छोटे छोटे टॉपिक्स बना के, वो मैंने ऑलरेडी डाल दिए हैं। और आप रेफरेंस के लिए पूछेंगे सर उसमें जो क्वेश्चंस आपने कहां से पिक किए हैं, टीएस ग्रेवाल के, आपके पास सभी के पास टीएस ग्रेवाल कहीं ना कहीं से अरेंज हो जाएगा। टीएस ग्रेवाल के ही बुक के सारे क्वेश्चन उसके अंदर मैंने एग्जाम्पल लेके करवाए हुए हैं। और हालाँकि इन चैप्टरों के अंदर मैं ज्यादा से ज्यादा मैं अपने ही एग्जाम्पल ही लेता हूं, बुक्स के कम प्रिपेयर करता हूं, तो उसके अकॉर्डिंगली। तो सर ये चैप्टर ट्वेल्थ वाला है और इसकी पहले से ऑलरेडी वीडियो है, आप जल्दी खत्म कर लेंगे तो मेरे लिए आसानी होगी और आपके लिए भी। ये आपके लिए बिल्कुल न्यू चैप्टर है, बस एक ही चैप्टर आपका पुराना है, बाकी सब बदल गया। ये चैप्टर सर आपके लिए नया है, Buy back of share, debenture और ये। आपके कितने यूनिट है sir? Unit one, two, three, four, five, पाँच ही यूनिट होते हैं। यानी सर ये क्वेश्चन हो गया पंद्रह नंबर का। करने के बाद पंद्रह नंबर। तो सबसे बड़ी दिक्कत पता है क्या आती है सर? अभी इसके अंदर issue of debenture, redemption of debenture, कुछ एक चैप्टर इसके अंदर ना बोनस शेयर जोड़े नहीं है, वो ना मिक्सअप कर रखे हैं। तो बायबैक के अंदर ही ना एक मैं अगर चैप्टर लिखूं, क्योंकि मैंने सीधा डीयू का सिलेबस उठा के लिखा है यहाँ पे, तो डीयू यहाँ पे एक क्या क्या रह गया इस चैप्टर में से बोनस, और क्या रह गया राइट इशू, और क्या रह गया sir right issue, bonus, redemption of debenture. तो आप मान के चलिए एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ और नौ, नौ चैप्टर करेंगे ना तब जाके आपको पंद्रह नंबर के लिए कंफर्म हो सकते हैं। और एग्जामिनर ऐसा नहीं है कि नौ में से कौन सा चैप्टर देगा, किसी भी एक चैप्टर को लेकर पंद्रह नंबर का क्वेश्चन बना देते हैं वो। पिछली बार इस वाले चैप्टर को लेकर बना दिया बोनस को, पंद्रह नंबर का करो। कई बार इसमें से पंद्रह नंबर का पूरा बना देते हैं, ऑप्शन में ऑल्दो थ्योरी वगैरह मिल जाता है। तो सबसे बड़ा चैलेंजेस है कि पंद्रह नंबर के लिए आपको बहुत ज्यादा मेहनत करनी है, नौ चैप्टर करने हैं कंप्लीट। इसके बाद आ जाता है हमारा फाइनेंशियल स्टेटमेंट, ये पंद्रह नंबर का अलग क्वेश्चन आता है सर, यूनिट में एक में ही है पंद्रह नंबर का। सर हर साल पंद्रह नंबर में इसमें कैसा क्वेश्चन आया करता था, हर साल इसमें से पंद्रह नंबर का क्वेश्चन आया करता था, ट्रेडिंग बनाइए, पीएनएल बनाइए, पर वो जो बनाना सीखा था ना पहले सेम है, लेकिन अब कंपनी का बनाएँगे। ट्वेल्थ क्लास में याद होगा सब हेड मेन हेड, तो वहाँ पे सब हेड हेड करके छोड़ दिया था हमने, अब अमाउंट के साथ हमें पूरा पीएनएल बैलेंस शीट मैच करना पड़ेगा। तो ये पंद्रह नंबर का आता है। पिछली बार आया था, आता था, पिछली बार इसमें से एमसीक्यू पूछ लिया गया था कि इसमें से क्या क्या आएगा ये बताइए। Cash flow statement, sir cash flow statement आपका पंद्रह नंबर का है। थोड़ी सी राहत की बात ये करूँगा, लेकिन पंद्रह का बोल रहा हूँ, लेकिन कई बार पंद्रह का नहीं आया था, पिछली बार ये दस का पूछ लिया था उन्होंने। मैं लास्ट ईयर के क्वेश्चंस पेपर भी आपके साथ डिस्कस करूँगा, लेकिन अभी करने का फायदा है नहीं, जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएँगे तो मैं उसी हिसाब से आपको बताता जाऊँगा। Sir amalgamation, internal reconstruction, amalgamation और इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन, ये दोनों चैप्टर पंद्रह नंबर का आता है और में रहता है, कई बार अकेले आ जाता है। अकाउंट और सॉरी ये तीन चैप्टर कर दिए इन्होंने, और एक होल्डिंग अलग चैप्टर है। ये होल्डिंग तो अलग लेवल का ही चैप्टर है सर, ये सीए फाइनल में बच्चे होते हैं ना, उनसे पूछो ना कौन सा चैप्टर पेपर में छोड़ के जा रहे हो, होल्डिंग सब्सिडरी। एक यही चैप्टर अकेला नाम लेते हैं वो कि पेपर पूरा हो गया, सीए फाइनल की मैं बात कर रहा हूँ, चाहे सीए इंटर का बच्चा हो और इनफैक्ट bcom का ही बच्चा हो, भाई कौन सा, जैसे कि एक नेचर बना होता था एनपीओ, वो बेकार ये नहीं करना चाहिए, वो कर लो कितनी बार भी, कहानी वहीं अटक जाती है आके, हटाओ ना, करा ना करा ना बराबर, पेपर में हो गया तो हो गया, नहीं हुआ तो भाई, और होते भूलते भी बड़ी जल्दी थे। सेम कहानी यहाँ है। तो ये हम सबसे लास्ट में उठाने वाले हैं क्योंकि एग्जाम तक तो याद रहे कम से कम आपको, ठीक है ना। सर कौन से चैप्टर में आप कितना टाइम लेने वाले हो? तो फाइनल अकाउंट के अंदर आपका कम से कम मान के चलो तीन दिन की क्लास है तो आपका लग जाएगा इसमें पंद्रह दिन। पंद्रह दिन का मतलब मैं वैसे सात क्लासेस बोल दूं मैं, सात classes. Sir cash flow statement के अंदर पांच क्लासेस, और cash flow statement जो आपने बारहवीं क्लास के अंदर किया था वो तो है ही है, उसके साथ बहुत सारे एक्स्ट्रा एडजस्टमेंट भी है। एमलगमेशन के अंदर आप मान लो सात क्लासेस, इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन में मान लो पांच क्लासेस, आपका लिक्विडेशन कंपनी में मान लो चार क्लासेस, और इसके अंदर कितना भी लगा लो कम है। और इन सभी चैप्टर को करने में आप मान के चलो कम से कम नहीं तो कम से कम आपके लग जाएंगे तीस क्लासेस। तीस ना कहूं अगर मैं तो आपके पंद्रह पच्चीस क्लासेस तो मान के चलो, पच्चीस दिन तो सर, यानी डेढ़ से दो महीना आपका ये खा जाएगा पूरा। हमारे पास अवेलेबल स्ट्रेटेजी देखना, हमारे पास अवेलेबल है 4.3, जिसमें से दो महीने ले गया यूनिट वन, है ना, पंद्रह दिन ले गया कौन हमारा यूनिट टू ले जाएगा पंद्रह दिन, डेढ़ महीने का दो महीने का हिसाब के ढाई महीने चले गए। इसके बाद ये वाला ले जाएगा देखो सात पांच बारह और चार उन्नीस, यानी एक महीना कैश फ्लो भी मान लो आप दस दिन। इसके बाद ये वाला ले जाएगा हमारा कितने सर बीस दिन, आ, सात और पांच बारह, चार बारह और चार कितने होते हैं सत्रह, सर बीस नहीं तीस दिन से ऊपर ले जाएगा ये वाले चैप्टर, और लास्ट वाले को लेके चलेंगे। तो देखिए दो महीने और एक तीन महीने तो ये कंज्यूम कर गया, एक महीना ये मान लीजिए चार, बाकी इसको कितनी स्पीड अप में खींचना है तो वो देखना है। तो देखो मैंने पांच महीने का प्लानिंग गिनवा दिया आपको उंगलियों पे, और आप अब ऑब्जर्व करेंगे कम समय क्या बच गया, कम बचा है, मतलब घट गया समय तो, तो कहानी ये रहने वाली है। हम अगर ऐसे सोचेंगे ना पांच महीने पढ़े कर लेंगे, और लिटरली एग्जाम से पहले ना जो बच्चे ये पूछते ना, प्लीज मैं हर बच्चों को बोलूंगा एग्जाम से पहले ना तो ये करो और ना ही पूछो कि दो दिन पहले सर कुछ ऐसा बता दो कि पास हो जाए। मुझे मजबूरी में ना बच्चे का मन ना दुख जाए, बोल लेता हूं ये चैप्टर कर लो ये चैप्टर, मुझे पता है कि होगा ही नहीं, लेकिन बोलना पड़ता है कि चलो ये चैप्टर कर लो, इसके थ्योरी देख लो, आ जाए तो ठीक है, नहीं है तो ये, क्योंकि उस टाइम पे बच्चे ना अंधविश्वास करते हैं कि तीन दिन में कोई कुछ ऐसा बता दे जो कि ऐसा हो जाए, एकदम फटाफट से हो जाए, ऐसा चल जाए। मैं इनकम टैक्स के पेपर रात को मैंने तीन बजे सॉल्व करके डाला, एप्लीकेशन पे भी डाला, यूट्यूब पे भी डाला, एग्जाम से पहले के बच्चा देख के चले जाए। तो कुछ बच्चे तो कह रहे हैं सर पेपर लीक करवा दिया क्या आपने, जो अभी आंसर डाल रहे हैं, ठीक है। तो लास्ट के तीन, रात के तीन बजे मैंने उसको सॉल्व करके डाला था इनकम टैक्स का पेपर। तो कुछ बच्चे ऐसे पूछ रहे थे, तो बड़ी सीधी सी बात है कि आपको corporate account के अंदर थोड़ा सा तैयारी अच्छे से करना है। मैं डरा नहीं रहा, वो बच्चे डरे जो रेगुलर नहीं रहते, एब्सेंट रहते हैं, जो बोलते हैं कि सर पढ़ लेंगे कर लेंगे, उनके लिए तो पूरी पूरी समस्या है। लेकिन जो बच्चे रेगुलर पढ़ेंगे उस स्ट्रेटेजी से करेंगे। मैं एक भी चीज नहीं छोड़ने वाला इसके अंदर, कुछ भी पॉइंट्स नहीं छोड़ने वाला, चाहे एग्जाम के, अब इसमें कोई भी नहीं पूछेगा कि एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट, मैं सब कराऊँगा। पेपर जैसा भी आ जाए कोई दिक्कत नहीं है। इस बार का जो पेपर है ना, मैक्सिमम चांसेस है जो टीचर पिछली बार बना रहे थे, नॉट आई एम श्योर कि जो इसका पेपर है, मेरे सुनने में जो आया था कि कॉलेज के प्रोफेसर हैं कोई, आ, शायद रामजस कॉलेज के प्रोफेसर है, पीसी तुलसियान करके हैं, वो बना रहे हैं पेपर, जो कि उनकी बुक भी मार्केट में अवेलेबल है। आप देखोगे ना उसमें तो उनके बुक के क्वेश्चन अप लेवल का रहता है एकदम, कुछ कहने का नहीं है उसमें, ठीक है ना। तो उसके अकॉर्डिंगली बना लेते हैं। और कुछ कुछ एग्जामिनर बिहेवियर भी चेंज कर रहे हैं, पिछला ट्रेंड चला आ रहा है, चला आ रहा है, चला आ रहा है, चला आ रहा है, उसके हिसाब से चेंज कर रहे हैं। सर बुक कौन सा लेना है सर इसके लिए? जे आर मोंगा, उसके ऊपर लिखा हुआ है Raj Bahadur and J R Monga और जे आर मोंगा। अभी मार्केट के अंदर ये बुक नहीं आया, लेकिन हाँ अगली क्लास तक आपके हाथ में बुक आ जाएगा। ये मार्केट के अंदर आप दो से तीन दिन के अंदर मार्केट के अंदर बुक आ जाएगा। और लेटेस्ट अपडेटेड बुक लेना है, ये नहीं कि पुरानी ले ली, सेकंड हैंड ले ली। कॉस्ट अकाउंटिंग का आपका पुराना चल जाएगा लेकिन इसका नहीं चलने वाला, तो बिल्कुल लेटेस्ट और अपडेटेड बुक लेना है इसका, बड़ी सीधी सी बात है। कॉस्ट का लेना है महेश्वरी मित्तल, जो बच्चे कॉस्ट भी पढ़ते हैं मैं दोनों बुक लिख देता हूं, महेश्वरी मित्तल और नंबर दो जे आर मोंगा। आपके कॉलेज वगैरह में भी यही लगाएँगे, डोंट वरी के हम अलग कोई, हमारा डायरेक्शन वही रहता है, मेन फोकस रहेगा कि भैया कॉलेज, काफी सारे बच्चों की कंप्लेन्स जो पिछली बार थी उस कंप्लेन को इस बार सॉर्ट आउट कर लिया जाएगा कि सर आ, टेस्ट नहीं हुआ था, थोड़ा सा टेस्ट हो जाता तो और ज़्यादा अच्छा था। ऑल्दो पेपर सभी का अच्छा बोल रहे थे गया था, टेस्ट हो जाता तो थोड़ा ठीक रहता क्योंकि समय कम था। दूसरा उनका थोड़ा सा था कि सर एक्स्ट्रा कुछ क्वेश्चंस हो जाते, टेस्ट हो जाते, या फिर बुक वगैरह, क्योंकि पिछली बार बुक ज़्यादातर बच्चों ने पता नहीं, I don't know use किया कि नहीं किया, लेकिन मैंने तो बोला था और टेन ईयर के सवाल भी हमने कर लिए थे। तो एक कंप्लेन था सर टेस्ट ले लेते और थोड़ा टाइम से सिलेबस, और रेगुलर वाले बच्चों का था सर इंटरनल के अंदर ही आ रहा है, तो मैं इस बार उसी प्रोविजन के हिसाब से, इसलिए पहले बैच स्टार्ट हो रहा है, परसों पेपर खत्म हुआ स्टार्ट कर दिया मैंने। जे आर मोंगा इसके लिए बुक लेना है आपको, और ये लेना है आपको न्यू, और ये कोई भी लो ओल्ड भी चल जाएगा। जो मैं क्वेश्चंस कराऊँगा इन्हीं बुक के मैं करवाने वाला हूं सामने, बाकी लास्ट में टेन ईयर के क्वेश्चंस देखेंगे, क्योंकि इस वाले बुक के इसके टेन ईयर मैं अभी बस अरेंज नहीं किए मैंने, तो वो लास्ट में देख लेंगे। ऐसा नहीं कि पास्ट ईयर के क्वेश्चन नहीं करेंगे, करने वाले हैं, लेकिन वो हम सबसे लास्ट में देखेंगे कैसे करना है। अभी तो पहले हम पूरा टेक्स्ट बुक अच्छे से खत्म करके जाने वाले हैं इसके अंदर, ठीक है ना? तो शायद सेमेस्टर थ्री के अंदर आपके टेक्स्ट बुक इतने यूज रहा हो ना रहा हो, क्योंकि मैंने सारा ऑलरेडी नोट्स किसमें डाल दिया था, टेन ईयर के अंदर सब कुछ डाल दिया था। तो कई बच्चे ऐसे भी थे जिन्होंने बुक नहीं खरीदे, उनका भी क्या हुआ, हो गया, चलो ठीक है, डन हो गया। लेकिन इसके अंदर आपको बुक लेना पड़ेगा और हंड्रेड परसेंट ये बुक यूज होने वाला है आपका डेली क्लासेस के अंदर। हाँ चलिए, कहते हैं सर फिर एग्जाम दो तीन दिन पहले बैच क्यों हो गया है नहीं सर, फिर एग्जाम से दो तीन दिन पहले आप बैच क्यों स्टार्ट?
हाँ सर वो नोटिफिकेशन आए थे ना कि पहले स्टार्ट कर रहे हो आप बैच।
बच्चे कह रहे हैं सर मेरी भी री आ गई है। री का मतलब ई आर आ गई, कोई सिक्स सेमेस्टर वाले भी बच्चे होंगे। सर मैं साइंस स्टूडेंट हूं। और किसी बच्चे का कोई डाउट है तो पहले एक बार पूछिए आप, क्योंकि आज की क्लास के अंदर जस्ट मैं इंट्रो देने वाला था आपको कि भैया हम ऐसे ऐसे पढ़ने वाले हैं, और किसी भी तरीके का डाउट आता है तो आपको मैं सामने नंबर लिख देता हूं, इसी नंबर पे डाउट के लिए आपको करना है। How to take doubt class already डला हुआ है, लेकिन उस नंबर पे कई बार अभी दिक्कत आ जाती है तो मैं नंबर लिख देता हूं। इस नंबर पे आपको व्हाट्सअप करना है, आप नंबर नोट कर लेंगे जिस नंबर पे आपको डाउट शेयर करना है कि कैसे होगा, है ना। सर मेरे पास सेमेस्टर फोर में बुक तो अब हम तो ना लें। हाँ, जो बच्चे देखो ईआर वाले थे तो पहले भी पाँच छः सौ रुपये का बुक उन्होंने ले लिया था, तो अब थोड़ा सा क्या करें, उससे अवॉइड करें, कोई दिक्कत नहीं है। सर पेपर में थ्योरी आती है तो बता दे। थ्योरी आएगी पेपर में, पिछली बार दस नंबर की थ्योरी आई थी corporate में, बस जैसे इनकम टैक्स में था ना कि थ्योरी बहुत ज्यादा आ जाती है, ऐसा नहीं रहता इसमें, कॉस्ट में आएगी थ्योरी। और किसी का कोई डाउट है बताइए, जो बच्चे लाइव में हैं। काफी बच्चों का ना एक और मिथ्य है, मैं सबसे पहले तो एक बात बोलूंगा, प्लीज अपने सीनियर से एक बार जरूर बात कर लीजिएगा। कई बार मेरी बातों पे यकीन हो या ना हो, अपने सीनियर, सीनियर मतलब जो कि अभी फाइनल ईयर में होंगे, उनसे पूछ लेने का भैया corporate का है कि क्लास लूं या ट्वेल्थ के जैसा हो जाएगा, वो बता दे। क्योंकि काफी सारे बच्चे क्या कहते हैं, कहते हैं कि शेयर कैपिटल का चैप्टर देखते हैं, बोलते हैं ट्वेल्थ जैसा ही हो जाएगा। और पिछली बार सबसे ज्यादा फेल होने के बच्चा जो था ना, मैंने 80 परसेंट जो बच्चे फेल हुए हैं, रीजन यही था, बोल रहे थे ट्वेल्थ का जैसा ही हो जाएगा।
और ट्वेल्थ के जैसा चैप्टर सिर्फ एक है और एक मान सकते हो डिबेंचर है, थोड़ा सा पार्ट, और बाकी सारे चैप्टर तो सर नए हैं। सीएफएस के अंदर भी बहुत सारे पार्ट आ जाते हैं इसमें। आपने पहले ना एमेलगमेशन किया, ना इंटरनल किया, ना अकाउंटिंग लिक्विडेशन किया, ना होल्डिंग सब्सिडरी किया, ना बायबैक किया, ना आपने रिडेम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर किया, किया ही नहीं। तो बच्चे दो चैप्टर को देखते हैं, अरे हो जाएगा दो चैप्टर का ट्वेल्थ वाला। तो सबसे बड़ी गलतफहमी ये निकाल दीजिए कि ये ट्वेल्थ के जैसा है। एक चीज आप बहुत ख्याल रखिएगा इस बात को, क्योंकि बच्चों में होता है कि ठीक है सर ट्वेल्थ के जैसा कर लेंगे, वो आपकी इच्छा है, लेकिन मैं हर बच्चों को कहूँगा डिले मत करिए। काफी सारे बच्चे होल्ड पे थे, बोल रहे थे सर एक दो दिन रुक जाइए हम अभी आ, बैच। तो मैंने इसलिए आज की क्लास में पता है क्या, सिर्फ और सिर्फ इंट्रो दिया है, चैप्टर बताया है। मैं चैप्टर स्टार्ट बिल्कुल भी नहीं कर रहा आज वाली क्लास में। आपकी क्लास जो ट्यूसडे होगी ना, थोड़ा सा टाइम मैं रिड्यूस कर रहा हूँ, और टाइम रिड्यूस करने का इन द सेंस मैं सात बजे की क्लास करने वाला हूँ आपकी, थोड़ा सा टाइम सेवन फिफ्टीन कर देता हूँ, मतलब साढ़े सात। अभी क्या होता है प्रेजेंटली कि सात साढ़े सात का ना दस मिनट ऊपर नीचे हो जाता है पूरा सेटअप वगैरह करने में, लेकिन अगली क्लास से साढ़े सात बजे मैं स्टार्ट कर दूंगा पढ़ाना, बस आपको रेडी रहना है। तो जो बच्चे ऑनलाइन है उनको तो कोई दिक्कत ही नहीं है, वो तो दस बजे रात को भी तब भी वो कर लेंगे। Sir I am from BCom honours second semester का पेपर नहीं दे पाया था, ठीक है कोई दिक्कत नहीं है, सेकंड सेमेस्टर का पेपर नहीं दिया था तो कॉर्पोरेट अब कर लेंगे, कोई भी दिक्कत था। सर मैंने फर्स्ट ईयर में अकाउंट्स के अंदर कुछ नहीं किया तो क्या चलेगा? हाँ देखो फर्स्ट ईयर में अगर देखो, मैं तो कहता हूं सर आपने ग्यारहवीं में कुछ नहीं पढ़ा, बारहवीं में कुछ नहीं पढ़ा, फर्स्ट ईयर में नहीं कुछ पढ़ा, लेकिन सिर्फ बारहवीं में एक शेयर्स वाला चैप्टर आता है ना, देन आप कर सकते हो। फर्स्ट ईयर का कोई लेना ही देना नहीं है इसमें से, सिर्फ शेयर्स वाले चैप्टर के, कॉर्पोरेट मतलब आपका कॉर्पोरेट की बात कर रहे हैं। बच्चे कह रहे हैं सर मेरे को माइक्रो और कॉर्पोरेट के साथ कैट की भी तैयारी करनी है। शुभम कैट की तैयारी आपका माइक्रो यानी फोर्थ फिफ्थ सेमेस्टर में माइक्रो कॉर्पोरेट के साथ कैट के, आपका शुभम मेरे ख्याल आपका सेमेस्टर कौन सा है, सिक्स है मेरे ख्याल। आदित्य टेन ईयर नहीं सर, टेन ईयर से बिल्कुल काम नहीं चलने वाला। टेन ईयर में कितना भी अपडेट कर दूं बट टेक्स्ट बुक पढ़ना ही पड़ेगा हमें, सीधी बात है। मैं आपको उसमें क्यों रखूं कि भैया हो जाएगा कर लेंगे, हालांकि टेन ईयर में पूरा अपडेट कर रहा हूं उसको, और जो भी आपके पास टेन ईयर आएगा ना वो अपडेटेड ही आएगा, उसमें चिंता की बात नहीं है। लेकिन मैं अभी कहूंगा कि आपको बुक प्लस टेन ईयर सब कुछ करना पड़ेगा। सिक्स है हाँ, तो कैट की आपको अभी से तैयारी करनी होगी। आपके डेट शीट आग मेरे ख्याल आ गया नेक्स्ट कैलेंडर, आप चैट में डाल दीजिएगा, मैं जो कैट की सारा काउंसलिंग करती है उनसे मैं कम्युनिकेट करा दूंगा आपका। और किसी बच्चे का कोई डाउट?
कॉस्ट अकाउंट के बिजनेस लॉ, वो बिजनेस लॉ जिनके पास है वो सेल्फ पढ़ना पड़ेगा, वो थ्योरेटिकल है, थ्योरी है वो। हाँ तो वो सेल्फ पढ़ लीजिएगा। यहाँ पे क्लास चलती है लेकिन वो फिर थोड़ा छः या पाँच बजे का है मेरे ख्याल, आई थिंक। हाँ हाँ अब स्टार्ट हो गई बिजनेस लॉ की, तो वो सेल्फ कर लीजिएगा, हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ ठीक है ना सर। प्लीज़ एक बार चैप्टर वाली स्क्रीन, ठीक है चैप्टर वाली स्क्रीन देख लीजिए आप, ये रहा चैप्टर आपके। Gurshin Kaur sir cost account के लिए ट्वेल्थ से रिलेटेड कुछ, तो कॉस्ट अकाउंटिंग ना हमारा दूसरा ब्रांच ही है, तो कॉस्ट अकाउंटिंग के लिए आप अकाउंट में नील बटा सन्नाटा हो तब भी कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं सिंपल सी बात करूं, हमारे ब्रांच अलग हो गया ना, तो कॉस्ट अकाउंट का कोई मतलब ही नहीं है, ना डेबिट ना क्रेडिट ना कोई जर्नल वर्नल कुछ नहीं। कॉस्ट अकाउंट तो सिंपल है, मैंने पहले ही बोल दिया, उससे कोई लेना देना नहीं। हाँ कॉर्पोरेट के अंदर सिर्फ कंपनी वाले चैप्टर आपको आना चाहिए। ठीक है सभी के मैंने होपफुली आज मैंने स्टार्ट नहीं किया है, अगली क्लास से मैं स्टार्ट कर दूंगा, और टाइमिंग मैंने बता दिया है, टाइम पे मिलते हैं। और अगली क्लास में हम शेयर कैपिटल का करेंगे। और मैं उन बच्चों को बोलना चाहूंगा थोड़ा सा मैं स्पीड अप लूंगा, मैं पहले से वीडियो डाल दूंगा। अब देखो थर्ड सेमेस्टर में ना एक दिक्कत और हुई थी, सिलेबस के लिए काफी बच्चों का आया था, सर सिलेबस आपने लास्ट में बहुत ज्यादा ज्यादा टाइम देके कराया, टाइम कम था तो क्या करना था। जो ऑनलाइन में लाइव में बच्चे हैं, पिछले सेशन में मैंने कॉर्पोरेट कराया था भैया, जिसको कोर्स खत्म करना है आपके पास ऑलरेडी सारे रिकॉर्डेड वीडियो हैं, सारी रिकॉर्डेड वीडियो है ए टू जेड, पहले चैप्टर से सारी रिकॉर्डेड वीडियो ऑलरेडी कंटेंट में अवेलेबल है। जिसको जल्दी खत्म करना है वो फटाफट खत्म कर सकता है, सीक्वेंस वाइज लगा हुआ है, जी आर मोंगा का ही मैंने उसमें भी करवाया हुआ है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि मैं लाइव क्लास नहीं लूंगा, लाइव क्लास भी लूंगा और थोड़ा सा जिस हिसाब से पेपर आया है ना उस पेपर पे एग्जाम के हिसाब से मैं लेके चलने वाला हूं बस। तो जिनको पहले जल्दी जल्दी खत्म करना है वो पहले भी कर सकते हैं। तो इस बार ऐसा नहीं रहने वाला कि आपका सिलेबस खत्म नहीं होगा, सिलेबस तो ऑलरेडी वीडियो डली हुई है आपकी, आप चाहो तो अभी भी कर सकते हो, एक महीने में खत्म कर सकते हो आप, जितनी आपकी रफ्तार है उसके हिसाब से करोगे। बाकी मैं ये सारी कह रहा हूं कि प्योरली लाइव क्लास के शेड्यूल हैं ये, जिनको लाइव लेना है। सर कैश फ्लो तो बड़ा चैप्टर है, काफी पांच क्लास में हो जाएगा। बिल्कुल देखो मैंने इसलिए यहाँ पे बोला कैश फ्लो बड़ा चैप्टर है डेफिनेटली, और मैंने ट्वेल्थ के अंदर ना सारे वीडियो डाल दिए हैं बेसिक्स बेसिक्स के, तो जो जहां पे मैं बहुत टाइम लगाता था हम ना आपका ट्वेल्थ में, उस चैप्टर को फटाफट आगे बढ़ के फिर हम उसके हिसाब से करने वाले हैं इसको, ठीक है ना। एडजस्टमेंट पे मेनली फोकस रहेगा इसके।
यस हेना बताइए, वॉइस आ रही है आपको हेना? यस राजेंद्र, वॉइस आ रही है? हाँ जी बताइए डाउट। शायद वॉइस क्लियर नहीं जा रही। Sir BCom honours cost accounting की क्लास स्टार्ट हो गई है। बिल्कुल BCom ऑनर्स कॉस्ट अकाउंटिंग की एक क्लासेस हो चुकी है, आपकी मंडे सेकंड क्लास होंगी। बस आप सेकंड ईयर में फोकस करिए। मैं सीधा बताऊं ना स्टडी का, कुछ बच्चे जॉब वाले होंगे, हर किसी की अपनी अपनी मजबूरी है भैया, नौकरी करनी पड़ती है, घर के खर्चे चलाने पड़ते हैं, मम्मी पापा को सपोर्ट करना पड़ता है, मजबूरी है। लेकिन जिनकी मजबूरी नहीं है ना, कुछ शौकिया भी होते हैं। तो मैं यही कहूंगा कि भैया सेकंड ईयर मेहनत करके पढ़ लीजिए और सेकंड ईयर के बाद प्रोफेशनल कोर्स की तैयारी करिए और उसके बाद इजीली जॉब में आप जा सकते हैं। और जो बच्चे अभी थोड़ा सा रुक गए ना, किस लिए रुक गए हैं सर, कि सीए का एग्जाम की भी प्रिपरेशन करते हैं तो वो फाउंडेशन देते हैं, तो उन बच्चों को मैं एक ही सलाह देना चाहूंगा, अभी आप मत उसमें उलझिए, आपका एक साल एक्स्ट्रा लगेगा नो डाउट, लेकिन आप ग्रेजुएशन के बाद ना सीधा इंटर में एडमिशन लीजिए और नया सिलेबस भी आ रहा है सीए का, तो उसमें एडमिशन लेने के बाद फिर उसके अकॉर्डिंग करिए। बीच में ना अब जो है ना, या तो आपको ट्वेल्थ के बाद करनी चाहिए थी कुछ चीजें प्लानिंग से, अब बीच में आप फंस गए हैं और सेकंड ईयर आपका है भी पूरा टफ, और बीच में आप इधर उधर भागने की कोशिश करेंगे और ज्यादातर बच्चे इधर उधर डायरेक्शन में जाते हैं और उनका करियर खराब हो जाता है। कैट के एग्जाम की तैयारी करने करिए सर, कैट के एग्जाम बहुत बच्चे सेलेक्ट होते हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं होते। कैट के एग्जाम की तैयारी साथ के साथ सेकंड ईयर का पेपर देने के बाद कर सकते हैं। पांचवा सेमेस्टर छठा सेमेस्टर आसान है, उसमें कोई दिक्कत वाली बात है ही नहीं। बिल्कुल मैक्रो की भी क्लास स्टार्ट हो गई है। हाँ, किस लिए नहीं हुई मैक्रो की क्लास, कुछ बच्चे पूछ रहे हैं, तो अभी एग्जाम है ना आपका, मंडे एग्जाम है कुछ बच्चों का, तो इसलिए स्टॉप कर दी थी, फिर ट्यूसडे से स्टार्ट हो जाएगा। सर कॉस्ट अकाउंटिंग की फर्स्ट क्लास की रिकॉर्डिंग अपलोड, बिल्कुल डेफिनेटली हो गई है, कॉस्ट अकाउंटिंग की क्लास अपलोड हो चुकी है। तो चलिए सभी से मैंने पूछ भी लिया डाउट, मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास के अंदर और पूरा प्रॉपर डिटेल के साथ। मंडे तो कॉस्ट की क्लास है, उसके बाद आगे की क्लास है। यस हिना, ठीक है, मैं डिस्कनेक्ट कर रहा हूं। गुड नाइट। मैनेजमेंट अकाउंट की, मैनेजमेंट की भी स्टार्ट अभी नहीं हुई है, मैनेजमेंट के अभी पेपर की वजह से रुक रहा है ना, मंडे आपका पेपर हो जाएगा, उसके बाद फिर मैनेजमेंट भी स्टार्ट कर देंगे सारी क्लासेस। ट्यूसडे या वेडनेसडे से स्टार्ट कर देंगे management, don't worry about it. ठीक है, गुड नाइट, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।